अगर आप अपनी केटलोग को अपलोड करते हो, तो वहाँ पर आपको जो केटलोग पेज आता है आपका, वहाँ पर आपको फाइनल पेआउट वाले सेक्शन में, कई वार पेआउट बहुत ही काम होता है सेलिंग प्रैस से रिलेटिड अगर आप देखा जाया, तो आपको पैसा बेसिकली जा का रहा है, तो यहां पर शॉप क्लोज में क्या होता है, कभी-कभी इशू हो जाता है कुछ-कुछ केटलोग कुछ-कुछ आपकी लिस्टिंग में कि वह जो जो वेट होता है आपके प्रोड़क का पैकेज का वह बहुत जादा मान लेते हैं है क्टेगर पार उसका शेपिंग चार्ज में चला जाता है, इसी प्रॉब्लम को हम सॉल करने वाले हैं इस वीडियो में तो आप वीडियो को बिल्कुल एंड तक बने रहे ना क्योंकि आपको सारा सुलीशन इस वीडियो में मिलने वाला है, तो यह दोस्तों मैं आप देख रहे हैं, आपको दिखाने के लिए, तो यहां पर आपको सिंपली आपको दिख जाएगा है, यह वाली जो ट्रेंसे टोई है, जो कि मैं MRP 1750 है, और 749 की मैं सेल करना चाहता हूँ, सेलिंग प्राइस, बट यहां पर आप देख पा रहे होगी, कि 174 मुझे पे आउट मिलेगा, expected पे आउट जो यहां पर देख रहे हैं आप, वो 174 ही मिलेगा सिर्फ, तो इसके पास हम कैलकुलेटर पहले option पे जाते हैं, देखत हैं, 1 kg से, और यहां पर आपको 5.5 kg का चार्ज यहां पर कर दिया है, बेसिकली, वेट डाल दिया है, तो इसलिए आपका जो लेस हो रहा है, उसमें सबसे ज़्यादा जो पोर्शन है, वो इसका है, फुल्फिल्मेंट सर्विंग फीस, सर्विस फीस, सो यहां पर बेसिकली यह जो लॉजिस्टिक फीस होती है, इसको 4.98 रुपीस डिड़क कर रहा है, on the basis of this weight, क्योंकि इसका प्रोड़क का वेट जादा है, तो इसलिए वो शिपिंग चार्ज भी जादा ले रहा है, इसलिए मेरा प्याओट बहुत जादा नीचे जा रहा है, अब यहां पर आपक कोई issue लग रहा है, तो आपको कितना basically क्या करना चाहिए, तो यहां पर आपको raise ticket का simply option देखेगा, या तो आप यहां से click करेंगे, या फिर आप merchant support पर जाएंगे, आपको एक ही page पर यह redirect करेगा, tickets वाले page पर जहां पर आपको अपनी query raise करनी है, तो यहां पर आप इनको definitely call भ आपको जाना है, catalog में आपका issue है, तो issue select करना है, फिर sub reason क्या है, basically sub issue क्या है, आपको जो catalog में face कर रहे हैं, so यहां पर आप select कर सकते है facing issue, and यहां पर आप select कर सकते है one by one upload, and इसको हम submit कर देंगे, submit करने के बाद आपको यहां पर सबसे पहले अपनी catalog ID mention करनी है, या जो भी आ आपको copy करनी है यहां से, जिस भी उसमें आप issue face कर रहे हो, and यहां पर आपको लिखना है product ID, जो है वो यह है, इससे related मेरा issue है, and यहां पर आपको लिखना है actual weight of this product after packing इतना है, product dimensions after packing इतना है, and जो weight आपके calculator में शोर है, वो इतना हो रहा है, 5500 grams, and यहां पर आपको इसकी calculation ज चाहो तो यहां पर एब एक red box बना सकते हो, इसके around, कि हाँ यह वाला जो area, point out कर सकते हो, यहां पर यह weight आपका जाद है, इस वज़ए से यह वाला amount जो है, वो भी आपको जादा charge हो रहा है, so यह volumetric weight dimensions से check करेंगे, and यहां पर आपको actual weight आपका देखेंगे product का packing के बाद, and यहां पर चेक कर लेंगे, and उस चीज को, issue को resolve कर देंगे, so यहां पर आपको product idea आपने already mention कर दिये, screenshot आपको mention करने है, यह वाला, जो कि मैंने आपको बताया, इस चीज को सब करने के बाद, आपको यहां पर कर देना है, simply raise ticket, so यहां पर यह up to 48 hours में, आपके पास return करेंगे, basically आपकी query को solve करने ही, कोशिश करेंगे, अगर इनको genuine लगा case, तो आपका यह जो weight है, यहां पर videos हो जाएगा, आपकी जो costing है, वो सही हो जाएगी, ताकि आपको payout इसका सही मिलेगा, ताकि आप इस product को अच्छे से sell कर पाए, तो यह तो आपको समझ आ गया होगा, कि इस issue को कैसे solve करना है, अगर आपका order आता है, आपका pick up done नहीं होता है उसी दिन में, तो आपको penalty से कैसे बचना है, उस video को आप ज़रूर देखना, आप मैं आई बटन में उसका video का link डाल दूँगा, तो वो डी video definitely miss मत करना, तो क्या कि आपके बहुत काम आने वाली है, और मैंने ए इक video में दिखा रहा है, उसको भी मैं आई बटन में डाल दूँगा, तो वो आप definitely check out कर सकते हैं उस video को भी, तो I hope आपको समझ आगे होगा कि shop clues पे अगर आप overcharged हो, यानि कि आपकी shipping या फिर weight जादा है, shipping charges जादा लगे है, तो आपको इस case में क्या करना चाहिए, अगर सम तो वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे, तो इस वीडियो को हम यही तक रखते हैं, और आपको आई बटन में प्लेलिस दिख जाएगी, वहाँ पर आप शॉक लूट से रेलेटेड और भी वीडियो से खफी सारी देख सकते हैं, और चैनल में विजट करके बार की प्लेलिस भी देख सकते हैं, तो इसी के साथ हम वीडियो को खतम करते हैं, मिलते हम किसी अगली वीडियो में, तिल दें टेक करेंगे, और बाये हैं